Hello दोस्तों, कैसे हो आप लोग। तो भाई साहब स्वागत है आपका हमारे चैनल पर एक और नई वीडियो में। सामने अपने हैं Lord S presso. S presso का VXi plus variant है ये, यानी कि आजकल ज़माने में जो सारी गाड़ियों की कीमतें बढ़ती जा रही हैं और फीचर्स कम होते जा रहे हैं, तो ये गाड़ी उन्हीं फीचर्स के साथ साथ और अपनी कम कीमत के साथ अभी भी मौजूद है मार्केट में। मेरा मतलब है VXi plus इस वेरिएंट है, इसका top model है और ये आपको मिलती है, इसकी कीमत बताता हूँ मात्र 5.5 लाख रुपए। मात्र 5.5 लाख रुपए में अभी भी ये गाड़ी आती है। 5.5 लाख रुपए इसके एक्स शोरूम प्राइसिंग है भाई साहब, तो 6.5 लाख रुपए और 6.25 लाख रुपए के बीच में इसका ऑन रोड प्राइस जाता है। तो यही देख लो आप, मतलब पहले इस गाड़ी को एक्सेप्ट नहीं किया जा रहा था, मगर जब लोगों ने लेके लाख 2 लाख चला दी है तब जाके इसके रिव्यूज़ बहुत ज़्यादा अच्छे आए हैं, लोग सेटिस्फाइड हैं। और इतने पैसों में कम बजट में, जहाँ की alto के भी रेट इतने ज़्यादा बढ़ रहे हैं और इतने रुपये में इतने फीचर्स के साथ ये गाड़ी आ रही है, तो लोगों ने अब इसको एक्सेप्ट करना शुरू कर दिया है। इसकी क्वालिटीज़ फीचर्स के बारे में वन बाय वन करके बताऊँगा, वीडियो का एंड तक जरूर देखना। करें भाई साहब इसके लुक्स की, तो फ्रंट देख लो आप इसका, इस तरीके के micro suv है। इसकी चौड़ाई की बात की जाए तो 1520 mm की चौड़ाई लगती, मतलब चौड़ाई है इस गाड़ी की। मतलब देखा जाए तो पहाड़ों के लिए, सिटी के लिए best of the best point हो जाती है ये वाली गाड़ी, और अनुकूल एकदम सेटिस्फाइड गाड़ी मानते हैं इसको पहाड़ों के लिए भी। सब फ्रंट लाइट की बात करेंगे तो यहाँ पे आपको पूरा हैलोजन का सेटअप मिल जाता है रिफ्लेक्टर बॉल के साथ, और बराबर में ही इंडिकेटर देखने के लिए मिल जाता है यहाँ पे, ठीक है। और नीचे आपको यहाँ पे कुछ देखने के लिए मिलता है, मगर आप एक्सेसरीज के तौर पर आप DRL लगा सकते हो, कंपनी ऑफर करती है इस चीज़ को। फ्रंट का पूरा ओवरऑल लुक ऐसा है, बोनट ऊंचा सा SUV वाला फील कराता है इसका, ठीक है। और भाई साहब यहाँ से देख लो पूरी फ्रंट की हो गई, साइड प्रोफाइल देख लो, 2380 mm का व्हील बेस इस गाड़ी के अंदर मिलता है आपको, जो कि फ्रंट एंड रियर का देख लो कितना बड़ा ज़्यादा लाजवाब वाला सेगमेंट फील करा देता है, ठीक है। 180 mm का इसके अंदर आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है। और अगर आपको ऊबड़ खाबड़ रास्ते पे, अगर मैं आपको बता रहा हूँ गाड़ी टकराती भी है ना, तो इसके जो रनिंग बोर्ड है, जो इसके रनिंग बोर्ड दे रखे हैं ना आपको नीचे की तरफ, यहाँ देखेंगे आप तो वैसे इसमें ना प्लास्टिक का यूज़ किया हुआ है, यानी आपके रनिंग बोर्ड टकराते हैं तो सिर्फ एक प्लास्टिक की क्लाइटिंग चेंज करानी होती है, गाड़ी को कोई भी डैमेज नहीं होता है और वो सेफ रहती है, ठीक है। भाई साहब पूरा फील कराती है, ऑफ रोडिंग वाली गाड़ी है, बड़ी ज़बरदस्त चलती है, लाजवाब गाड़ी है। आप भी मुझे कमेंट में बताना आपको। तो भाई साहब फेंडर पे ही आपको यहाँ पे मिल जाता है एक इंडिकेटर बल्ब, और जो आपके इसके ORVM है वो आपको इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल मिलेंगे, यानी कि इलेक्ट्रिकली आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं, बट आपको फोल्ड हाथ से ही करने पड़ेंगे। तो ये वाली चीज़ भी इसमें बहुत ज़्यादा अच्छी मिल जाती है, फीचर इतने कम प्राइस में बहुत ज़्यादा बढ़िया वाला मिल जाता है, ठीक है। और ऑल ओवर लेंथ इसकी भाई साहब आप देख लो, यहाँ पे फ्यूल फिलर आपको 27 लीटर कैपेसिटी वाला देखने के लिए मिल जाता है। अब भाई साहब एक चीज़ और बताता हूँ, इतनी छोटी होने के बावजूद भी कंपनी इसमें आपको CNG का भी वेरिएंट देती है, यानी कि अगर आपकी रनिंग बहुत ज़्यादा है तो आप CNG variant ले सकते हैं। और इतनी छोटी गाड़ी के अंदर CNG अपनी कंपनी ऑफर करती है। LXI VXI की कोई बैजिंग नहीं देती है, हुई ना बहुत धांसू बात। तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा अच्छी लगी। और आपकी रनिंग अनलिमिटेड है, बहुत ज़्यादा रनिंग करते हैं आप तो CNG का वेरिएंट आप ईजिली यहाँ से ले सकते हैं, ठीक है। अब आ जाते हैं भाई साहब रियर के लुक पे। रियर में थोड़ा सा नज़र डालेंगे आप, इस तरीके के मारुति सुजुकी का लोगो, spresso की बैजिंग मिलेगी। LXI VXI की कोई बैजिंग नहीं मिलेगी, ये सिंपल प्लेन इस तरीके का दिखता है यहाँ पे, कुछ भी इस तरीके के। नीचे रिफ्लेक्टर मिल जाते हैं, दो पार्किंग सेंसर मिलते हैं। अब ये जो इसकी टेल लाइट है इसके बारे में बता दो, ये इंडिकेटर होगा, ये ऑलवेज ऑन मोड में चलते हैं, यानी कि आप ब्रेक लगाएंगे तो यही आपको तेज जलते हुए दिखाई देंगे, ठीक है। ये होगा आपका इंडिकेटर लाइट हो गई। और यहाँ पे भी आपको सेम कॉन्सेप्ट, और यहाँ पे आपको रिवर्स लैम्प देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है। दो रिफ्लेक्टर हो गए और एक दो पार्किंग सेंसर हो गए। इसमें आपको डिफोगर और वाइपर जैसी कुछ चीज़ नहीं मिलती है, सिंपल है। हाई माउंटेड स्टॉप लैम्प आपको यहाँ मिल जाता है। और आप पूरा ऊपर की तरफ देखेंगे वहाँ हो गया एंटीना, ठीक है। ये चीज़ इसमें आपको देखने के लिए मिलती है। अब थोड़ी सी बात करेंगे अंदर के बारे में, इंटीरियर के बारे में। और भाई साहब इसका ना माइलेज भी इतना धुआंधार है, CNG के पेट्रोल पे भी बहुत शानदार माइलेज होता है। अंदर इंटीरियर को देख लो कुछ इस तरीके का। उससे पहले आपको मैं दिखाना चाहूँगा चाबी, स्मार्ट चाबी मिलती है इसमें, यानी 5.5 लाख रुपए के बजट में स्मार्ट की, ठीक है, रिमोट की देखने के लिए मिलती है। ये पूरा पूरा ब्लैक इंटीरियर सिल्वर फिनिश के साथ। डोर ट्रिम आप देख लो यहाँ पे इस तरीके का बिल्कुल ब्लैक मिलेगा यहाँ पे, ठीक है। डोर ओपनर है यहाँ पे। नीचे की तरफ आप थोड़ी सी नज़र मारोगे तो भाई साहब देखो मतलब कितना लाजवाब लजीज है। पावर विंडो मिलती है इसमें आपको, ऊपर नीचे घुमाने वाला सिस्टम नहीं है, दोनों पावर विंडो मिलेंगी इतने बजट के अंदर। स्पीकर की ग्रिल मिल जाएगी, यहाँ पे बॉटल होल्डर मिलता है, यहाँ पे भी छोटा सा स्पेस मिल जाता है। तो ये तो हो गया भाई साहब डोर की बात पूरी की पूरी। अंदर से इंटीरियर के लुक्स जो है वो आप देख लो एक बार, मतलब दो स्पीकर आपको आगे मिलते हैं, पीछे कोई स्पीकर नहीं मिलते हैं। सीट्स की बात करेंगे अगर हम, चाबी रख देते हैं, सीट्स देख लो। अंडर थाई सपोर्ट बहुत ज़्यादा बढ़िया है, नी रूम लेग रूम बहुत ज़्यादा सफिशिएंट स्टोरेज स्पेस इसके अंदर आपको देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है भाई साहब। ये हो गई इसकी सीट्स की बात, जो कि बड़ी कंफर्टेबल। हेडरेस्ट इसमें आपको फिक्स ही मिलेंगे, कोई भी आप इसमें सेट नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अब भाई साहब इसमें बैठ के देख लेते हैं, बैठ के देखोगे आप, देखो ध्यान से देखो, फ्रंट का पूरा का पूरा भाई साहब बोनट SUV वाला फील करा था, पूरा का पूरा बोनट दिखाई दे रहा है, पूरा बोनट दिखाई दे रहा है, ठीक है। ये हो गया इसका इंटीरियर की बात। अब आ जाते हैं भाई साहब इसके स्टेयरिंग पे। स्टेयरिंग की जो यहाँ पे है टिल्ट टेलीस्कोपिक, यानी कि एडजस्टमेंट नहीं मिलेगी, फिक्स मिलेगा। हैज़र्ड लाइट बंद कर देते हैं। यहाँ पे हॉर्न मिलेगा, सुजुकी का लोगो है स्टेयरिंग के ऊपर, और कुछ कंट्रोल्स मिल जाते हैं। सबसे पहले एयरबैग दिखाना, एक ये हो गया, यहाँ पे दो एयरबैग इसमें आपको देखने के लिए मिल जाते हैं, और यहाँ पे कुछ कंट्रोल्स मिल जाते हैं। ये वाले पूरे के पूरे इंफोटेनमेंट के कंट्रोल्स मिलते हैं, ये वाले टेलीफोनिक के, ठीक है। तो इसमें ये कंट्रोल्स मिल जाते हैं इतने बजट में। और 7 इंच का इसमें आपको Android Auto Apple car play देखने के लिए मिलता है, यानी कि आप अपना USB cable लगाओ, गाने चलाओ, मज़े मारो दबा के। सिल्वर फिनिश के साथ पूरा इंटीरियर मिलता है। और पहले इसका चालू कर देते हैं क्लस्टर। तो क्लस्टर इस तरीके का मिलेगा आपको, देखने में बड़ा छोटा सा क्लासी सा गोल गोल सा देखने के लिए लगेगा, मगर इसमें सारी तमाम फीचर तमाम सारी जानकारी वही मिल जाती है जो आजकल की सारी गाड़ियों में मिलती हैं। यानी कि इसमें आपको स्पीडोमीटर, टैकोमीटर, ओडोमीटर और भाई साहब सारी की सारी सेटिंग्स इसमें आपको यहाँ से आप करने को करेंगे तो इसमें आपको दिख जाएंगी, मिल जाएंगी, ठीक है। यहाँ पर हम देखिए एवरेज देख सकते हैं आपका, इसमें आपको करंट माइलेज देख सकते हैं, सारी चीज़ें इसमें आपको देखने के लिए मिल जाती है। और सारे लाइट के साइड में ही आपको आइकन्स देखने के लिए मिल जाएंगे जो कि आपको फ्यूल के बारे में भी यहाँ से साइड से बताते हैं, ठीक है। सॉरी, इसमें तमाम इन्फॉर्मेशन देखने के लिए मिल जाती है, तो इसमें कोई भी ऐसी कोई शॉर्टेज नहीं है, ठीक है। अब आ जाता है भाई साहब इसके नीचे वाले एरिए पे, यहाँ देखते हैं यहाँ क्या मिलता है हमें पहले। तो यहाँ देखेंगे आप, ये आपका इंजन स्टार्ट स्टॉप का यहाँ पे बटन मिल जाता है, ये वाला, ठीक है। डायरेक्ट आप इससे इस इंजन स्टार्ट स्टॉप यहाँ से कर सकते हो। और ये जो आप बराबर में देख रहे हैं ये आपका पावर विंडो, यानी सॉरी पावर विंडो कह रहा हूँ, ORVMs जो आपको इलेक्ट्रिकली एडजस्ट करेंगे यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। दोनों बटन ये होगा। यहाँ पे आपको मैनुअली मिल जाते हैं वाइपर्स और लाइट के कंट्रोल्स, दोनों ही मैनुअली मिलते हैं, ठीक है। इसमें आपको कोई भी ऑटोमेटिक चीज़ नहीं मिलती है। और ये आपको 7 इंच का, मैंने बताया ना आपको, यहाँ पे देखो ये फ्यूल की भी यहाँ पे वार्निंग दिखा रहा है, यानी कि फ्यूल डलेगा नहीं डलेगा, कम है ज़्यादा, सारी वार्निंग्स लाइट इसमें आपको। ऐसा नहीं है कि मतलब सेगमेंट छोटा है, कम बजट की गाड़ी है तो उसमें कुछ बहुत सारी चीज़ें शॉर्टेज है। सारी इन्फॉर्मेशन, तमाम इन्फॉर्मेशन जो हमें अच्छी गाड़ी में देखने के लिए मिलते हैं वही सारी इन्फॉर्मेशन इसमें आपको देखने के लिए मिल जाती है, ठीक है। तो मैंने इसमें बताया Apple auto Apple CarPlay इसमें आपको कनेक्टेड मिलेगा। भाई साहब लाइट अपना USB लगाओ, केबल लगाओ, तो सारे तमाम म्यूज़िक सिस्टम आपको चलाओ, सारे फीचर्स, यानी कि सफिशिएंट है, कोई भी इसमें कमी वाली बात नहीं है कि इसमें ये वाली कमी रह गई है, ठीक है। ये सारी चीज़ें हो गई। अब नीचे आ जाते हैं, ये दो बटन मिलता है पावर विंडो का। ये पावर विंडो यहाँ से देख लो, मैंने बताया था ना फ्रंट की पावर विंडो मिलते हैं, यहाँ पे से ये वाली ऑन ऑफ हो जाएगी। और बीच में हज़ार लाइट का बटन मिल जाता है देखने के लिए। अब नीचे आएंगे, उसके नीचे थोड़ा सा नज़र डालेंगे आप, तमाम इन्फॉर्मेशन के बाद नीचे थोड़ा सा आएंगे तो इसमें आपको AC जो मिलेगा, मतलब गोल गोल जो पूरा सेगमेंट बता रखा है ना उस तरीके से ही सब कुछ बनाया हुआ है। AC आपको इसमें आपको मैनुअली मिलेगा, मैनुअली सारा AC है। यहाँ पे 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट मिल जाता है और इसी के बराबर में यहाँ पे आपको ऑक्स USB की केबल कनेक्टिविटी मिल जाएगी। यहाँ पे फ़ोन रख सकते हैं आप चार्जिंग के लिए, बस इतना ही छोटा मोटा स्पेस है। और यहाँ पे बोतल आ जाती है, वहाँ सब सीधी खड़ी हो जाती है। का स्पेस बहुत ज़्यादा यहाँ पे ठीक ठाक मिल जाता है देखने के लिए। उसके अलावा अगर आप यहाँ देखेंगे गियर नॉब मिल जाता है, 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन इसमें आपको देखने के लिए मिलता है। उसके बाद यहाँ स्पेस मिल जाता है अच्छा खासा, और यहाँ पे आपको हैंड ब्रेक, और यहाँ पे आपको स्पेस मिलता है जो कि बहुत ज़्यादा यूजेबल है, यानी कि जो सेकंड पार्टी होगी बैठने वाली तो यहाँ पे फ़ोन वगैरह चार्ज करने के लिए यहाँ पे रख देते हैं, बड़ा यूज़ आता है, मतलब ये वाले स्पेस भी यूज़ में आ जाता है। ग्लोव बॉक्स हमारा एक बढ़िया वाला मिल जाता है, इसमें भी बहुत स्पेस मिल जाएगा। अब भाई साहब आगे की तो सारी बातें हमारी तमाम हो गई, ठीक है। फ्रंट की कैबिन की सारी बातें जहाँ तक है मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दे दी है। अब चलते पीछे, पीछे का डोर ट्रिम देख लो, पीछे पावर विंडो नहीं मिलेगी, मैनुअली आप इसको ऐसे घुमा घुमा के पावर विंडो बना सकते हो, ऊपर नीचे कर सकते हो। अंदर का इंटीरियर सेम है भाई साहब, जो इसकी सिटिंग कंफर्ट है वहाँ पे देखो ट्रे लाइट भी मिल जाएगी, ट्रे मिल जाएगी स्पीकर्स के लिए। अब चलेंगे हम बूट स्पेस ओपन करेंगे, ठीक है। यहाँ से पहले बूट भी और बोनट भी, ठीक है, दोनों ही चीज़ें ओपन कर लेते हैं, फिर बात करते हैं बूट के बारे में। तो जी तो भाई साहब अपना बूट ओपन कर लेते हैं, ठीक है। वो ये देखो बूट देख लो भाई साहब, सबसे पहले पार्सल ट्रे, इतनी बड़ी पार्सल ट्रे के नीचे और इतना बड़ा, इतना ज़्यादा बूट स्पेस में आपको देखने के लिए मिल जाता है, यानी कि 240 लीटर का। लोग वाग alto जैसी गाड़ियाँ लेके घूम रहे हैं भाई साहब, 180, 182, 187 mm का आगे पीछे होने वाला ग्राउंड क्लियरेंस में आपको देखने के लिए मिलता है। मगर ये छोटी micro suv compact गाड़ी होने के बावजूद 240 लीटर का बूट स्पेस लेके चलती है। मतलब देख रहे हो बूट स्पेस की कितनी तबाही वाली वाली चीज़ इसके अंदर आपको देखने के लिए मिल जाती है। वही नीचे देखेंगे स्पेयर व्हील, इसमें आपको R 14 inches का इसमें आपको देखने के लिए स्पेयर व्हील मिल जाता है। और एक चीज़ सबसे शानदार, ये चीज़ दिखा देता हूँ, पार्सल ट्रे को हिलने ना देने के लिए इसमें आपको यहाँ पे हुक दिए गए हैं, यानी कि आप चलाते पहले हिलती है ना, पीछे से आवाज़ आती है, वो सारी चीज़ें इसमें कर दी गई हैं फिक्स। ये चीज़ बहुत ज़्यादा वेल एंड गुड हो गई है। अब इसको कर लेते हैं बंद और अब करेंगे हम अपने बोनट के बारे में, यानी कि इंजन के बारे में क्या क्या चीज़ें हमें देखने के लिए मिलती हैं उनकी बातें बताता हूँ आपको। तो भाई साहब बोनट ओपन कर लेते हैं। बोनट ओपन करने के बाद हमें कुछ इस तरीके के दर्शन होते हैं गाड़ी के इंजन के, यानी कि देख रहे हो कितना बड़ा जैम इसमें आपको देखने के लिए मिल जाता है। 1000 सीसी का इंजन पावरफुल वाला इसमें आपको मिलता है, यानी कि 1000 सीसी का इंजन, 66 bhp की पावर, 89 Nm का टॉर्क आपको देता है। भाई साहब रिलायबिलिटी चलाने में लाजवाब, मस्त एकदम। मतलब गाड़ी की तारीफ़ मैं कर रहा हूँ, मतलब मैं अपने मन से कर रहा हूँ, क्योंकि मैंने तो भाई साहब कई बार ये चलाई है, क्योंकि मेरे एक दोस्त के पास है, और मतलब मज़ेदार गाड़ी है, आपको कहीं भी निराश डिसअपॉइंट होने की चीज़ में आपको देखने के लिए नहीं मिलेगी। माइलेज किंग 24.7 का आपको कंपनी क्लेम करके देती है इसका माइलेज। तो माइलेज देख लो, रिलायबिलिटी देख लो, चलाने में कैसी है ये देख लो। ABS ABD की यूनिट आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती है। ये सारी तमाम जानकारी आपको इस गाड़ी में देखने के लिए मिलती है। इंजन के बारे में बता दिया, बूट के बारे में बता दिया मैंने आपको। भाई साहब इतने प्राइस में, कम प्राइस में 1000 सीसी इंजन की गाड़ी और micro suv इस तरीके के मस्त वाले लुक्स के साथ। फ्यूल फिलर खुला रह गया, इसको बंद कर देते हैं। कौन सी गाड़ी आपको देखने के लिए मिलती है मुझे भी बताना है कमेंट में जाके। और भाई साहब आप मुझे ये ज़रूर बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी या गाड़ी अच्छी लगी, दोनों चीज़ें मुझे बताना। और भाई साहब अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं थोड़ा सा सपोर्ट करना, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। और सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी है गाड़ी के बारे में। C8 के ब्रांडेड टायर्स में आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। अब मैं मिलूंगा आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शब्बा खैर, गुड नाइट, बाय बाय, शुभ रात्रि। ओके, और भाई थोड़ा सा साथ देना, चैनल को हमें बहुत आगे तक लेके जाना।